Prime time में हम बात करेंगे। हमारे साथ नीलोत्पल बसु जी हैं, सीपीएम नेता, मंजीत सिंह जी के साहब हैं, आप प्रवक्ता हैं शिरोमणि अकाली दल के, सतपाल जैन जी हैं, बीजेपी नेता हैं, और प्रोफेसर अपूर्वानंद हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के। आ, मंजीत सिंह जी, आप बताइए कि अकाली दल जब विरोध कर रही थी राजोआना की फांसी का, तो क्या वो देशद्रोह का काम कर रही थी?
ऐसा है आ, क्योंकि हमारे को हमेशा टारगेट पे लिया जाता है इस इशू के ऊपर।
हम्म
प्रॉब्लम यह है कि आज Yakub memon साहब को फांसी दे दी गई।
हम्म लेकिन जब आपने विरोध किया था तब भी ऐसे यही बहस हुई थी।
एक मिनट एक मिनट, आज इनको फांसी दे दी गई,
हाँ। हम्म
पौने तीन सौ तीन सौ के करीब लोग मरे। बहुत दुखद बात है कि मुंबई में ऐसा कांड हुआ।
हम्म वो हो गया, वो अदालत ने उसमें, मैं पॉलिटिकल सवाल कर रहा हूं, अदालत ने अपना फैसला दे दिया।
हाँ, मैं मैं आपको उसका जवाब दे रहा हूँ, मैं उसका जवाब दे रहा हूँ आपको।
हाँ ठीक है।
हमें आज भी अफसोस है कि बारह हजार सिख हिंदुस्तान में मारे गए।
हम्म हम्म हम्म
हम फांसी की बात नहीं करते, किसी को जेल के बीच में भी डाला होता जो बड़ी मछलियां घूम रही हैं।
हम्म हम्म
आज मेरा सवाल न्याय प्रणाली पे भी है कि आज एसआईटी गोधरा कांड में सुप्रीम कोर्ट सुओ मोटो बना देती है, बारह सौ लोग मरते हैं, बारह हजार लोग मरते हैं, हमारे को न्याय आज तक नहीं मिला।
अच्छा। हम्म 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 हम्म
हम भी क्लोजर मांगते हैं, जैसे आपने अभी बोला, सीपीएम के नेता ने बोला कि ये ग्यारह साल बाद क्लोजर हुआ।
हम्म हम्म वो तो ठीक है, आपने मैंने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया।
सिचुएशन मैं आपके मैं आपके
तो क्या आप समर्थन है उस तर्क से जो लोग कहते हैं कि भाई मुंबई में जो दंगे हुए थे पहले धमाके से, उनमें भी तो इंसाफ नहीं मिला नौ सौ में?
मैं उस उस उस
आपकी लाइन वही लाइन है?
नहीं, मैं ये कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि मैं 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 आज अपनी कम्युनिटी की बात कर रहा हूं, क्योंकि आपने मेरे को सवाल ऐसा कहा राजवाना जी का।
आपकी लाइन वही लाइन है? हम्म हम्म
ऐसा है कि अगर हमारी कम्युनिटी को ये लगता हो कि इस मुल्क के अंदर बारह हजार आदमियों की कोई कीमत नहीं, वो भी सिटीजन थे, वो भी नाजायज मारे गए थे।
हम्म नहीं, आप बात को घुमाइए नहीं।
आप समझे मेरी,
मैं ये कह रहा हूं कि जैसे Yakub memon के समय कुछ लोगों ने फांसी की सजा का विरोध किया, आप अकाली दल पार्टी जो है वो फांसी की सजा का समर्थन करती है या किसी भी मामले में ऐसी सजा का विरोध करती है?
मैं समझता हूं कि फांसी देने से किसी मसले का हल नहीं होता।
हाँ, आप ये मानते हैं।
मैं मानता हूं, मैं ये मैं ये ये मानता हूं कि ये ज़रूर है कि उनकी जो उनकी जो आ, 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 सज़ा है इसको इसको कम्यूट कर देना चाहिए।
अच्छा, और इस अच्छा हम्म हम्म
और
पर मंजीत सिंह जी, मेरा एक सवाल है।
उसका नहीं, उसका कारण है, आप हमारी, अब मैं मिनॉरिटी कम्युनिटी को बिलोंग करता हूं, आप हमारी मानसिकता को समझना पड़ेगा आपको।
हाँ हम्म हम्म
सिचुएशन ये है कि ये लोग क्यों पैदा हुए, राजोवाना जैसे, भुल्लर जैसे।
तो फिर यही बात तो आ, आ, yakub memon की को लेकर भी पूछेंगे कि हम भी माइनॉरिटी हैं, तो लागू होती है, उन पे भी लागू होती है।
बिल्कुल ये हर एक पे मैं कह रहा हूं, मैं नहीं, मैं मैं ये कहता हूं कि आखिर कहीं ना कहीं पॉलिटिकल सिस्टम में जो खामियां हैं, जो वोट की राजधान राजनीति में जो खामियां हैं, जब तक उन खामियों को लेकर सियासत की जाएगी, ऐसे ये ये आज हुआ है, आज से पचास साल में भी होगा।
हम्म हाँ, ठीक है। हम्म मतलब आप समझ रहे थे जो yakub memon के संदर्भ में जो सवाल उठाए जा रहे थे, आप मतलब आप लोग उसे एक तरह से सहानुभूति से समझ रहे थे कि ये जो आपके साथ होता है उनके साथ भी हुआ होगा।
मैं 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 इसको इक्वेट तो नहीं कर सकता, मैं मैं अपनी बात तो कर सकता हूँ जो मेरी कम्युनिटी के साथ हुआ, मैं उसका पर्सपेक्टिव आपके सामने रख रहा हूँ।
नहीं कर सकते। हाँ, हम्म हम्म पर फिर भी आप
मेरी मैं मैं आपको एक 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 और एग्जाम्पल दे देता हूँ। इंदिरा गांधी को जब अरेस्ट किया गया 1900, जब इमरजेंसी खत्म हुई, जनता राज आया, दो ब्रदर्स, पांडे ब्रदर्स ने लखनऊ से प्लेन हाईजैक किया।
हम्म हम्म हम्म
जब वो राज आता है, दोनों को मंत्री बनाया गया।
हम्म
एक सिख जिसका नाम मंजीत सिंह था, उसने प्लेन हाईजैक किया टॉय पिस्टल से, अमृतसर में जाके वो सरेंडर कर देता है।
हम्म हम्म
वो कहता है कि ये मैंने खिलौने वाले पिस्तौल से हाईजैक किया, किसी को मैंने हर्ट नहीं किया, मैं अपनी दिक्कत जो पंजाब के साथ है वो हाईलाइट कर रहा हूँ। आप मान, आप मुझे इस बात का एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट नहीं, मुझे कंप्लीट करने दीजिए।
हम्म पर इसी तरह का उदाहरण तो yakub memon के, हाँ ठीक है, अच्छा उदाहरण दिया आपने।
उस आद, वो सा, उस आदमी ने सरेंडर किया, किसी को हर्ट नहीं किया, उसको नीचे उतारा जाता है टर्मैक से, वो गिरफ्तार किया, अपनी गिरफ्तारी देता है।
हाँ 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 हम्म हम्म
जब वो नीचे उतरता है प्लेन से, यहाँ पे पिस्तौल रख के उसको गोली मार दी जाती है।
हम्म
मेरा सवाल ये है कि अगर कोई इंदिरा गांधी के लिए करता है तो उनको वजीरियत मिलती है, अगर किसी ने कम्युनिटी के लिए किया तो कोई एफआईआर, कोई एफआईआर, कोई मतलब आप मेरे से जितने मर्जी सवाल कर लें, लेकिन हमारे सवालों का जवाब कौन देगा?
हम्म तो माइनॉरिटी की वजह से, समझ गया, ठीक है, कौन देगा? मैं सतपाल जी से पूछूंगा, इस ये, ये इंपॉर्टेंट उदाहरण दिया है आपने, लेकिन मैं एक बार फिर एक बार स्पष्टता के लिए पूछना चाहता हूं कि आप ये मानते हैं कि इस बात के बावजूद कि बारह हजार से ज़्यादा सिखों की मौत हुई सिख दंगों में, अ, अगर सज़ा मिले भी तो फांसी की सज़ा से वो इंसाफ नहीं है, है ना?
नहीं, मैं मैं देखिए, ये तो मैं देश का कानून है, ये तो ठीक बोला।
नहीं, कानून का फिर आड़ मत लीजिए ना, मैं आपका पॉलिटिकल लाइन जानना चाहता हूं ना कि राजोआना का जब आप विरोध करने गए थे, हाँ
नहीं नहीं, एक मिनट, मैं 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 क्लियर मैं मैं क्लैरिटी कर रहा हूं, क्लैरिटी कर रहा हूं, मैं मैं क्लैरिटी कर रहा हूं सर। फांसी से कोई मसला हल नहीं होने वाला।
हाँ
मसला हल होगा कि अगर आप करेक्टिव मेजर्स लेंगे, नंबर वन।
हाँ
अगर उसको पूरी साल पूरी उम्र जेल में भी रखा जाए तो उसने क्या कर लेना है?
हम्म तो वो एक ही बात, आपने मेरे सवाल का जवाब दे ही दिया एक तरह से, लेकिन आप राजोआना की फांसी का विरोध करते हुए कोई देशद्रोही कार्य नहीं कर रहे थे।
मैं हम तो हम तो बिल्कुल उसका विरोध किया, खुल के किया है, इसमें कोई छुपाने की बात नहीं, और एडमिट कर रहे हैं कि हमने किया।
हाँ, क्योंकि इस वक्त जो इन्होंने, जिन्होंने yakub memon का विरोध किया है ना, उनको देशद्रोही तक कहा गया, कि गद्दार तक कहा गया, विधानसभा में ये उठाया कि इनके खिलाफ सेडिशन का मुकदमा चलना चाहिए।
हाँ
आप सहमत हैं ऐसी दलील से?
सर, ऐसा है कि ये ना वक्त जो है ना, जब हमारे पे ये वक्त आया था अस्सी के दौर पे, और जो ब्रिगेडियर लेवल का, जनरल लेवल का हमारा ऑफिसर था ना, उनको गाड़ियों में से उतारा जाता था, और उनका जो आई कार्ड फोर्स आर्मी का होता था, कहते गत्ते पे लगा के क्या दिखा रहे हो तुम, सब गद्दार हो।
हम्म हम्म हम्म
हमें भी गद्दार बनाया गया, हमें भी उस लाइन में डाल दिया गया था कि हम सारे जिन लोगों ने जाने दी हो हिंदुस्तान को आजाद कराने के लिए।
हम्म हम्म ठीक है। तो वह सामूहिक चेतना डरावनी है, है ना, कि कभी आपको अगर गद्दार के रूप में टारगेट कर सकती है तो किसी और को भी कर सकती है।
इसलिए इसलिए इस, इसलिए जिस चीज से हम निकले हैं, हम समझते हैं कोई मिनॉरिटी कम्युनिटी निकले।
ठीक है, बहुत समय दिया आपको मंजीत साहब, संक्षेप में बोलिएगा, आपको डर लगता है इस तरह की सामूहिक चेतना से?
मैं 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 डर नहीं लगता, हम तो हम इसको भुगते हुए हैं, आगे भी भुगतेंगे।
हाँ, भुगते हुए ना, तो उस अनुभव से डर तो लगता है ना कि ये खतरनाक है।
लेकिन मैं समझता हूं, मैं मैं समझता हूं कि माइनॉरिटी कम्युनिटीज की साइकी जरूर मेजॉरिटी कम्युनिटी को समझनी चाहिए, राजनेताओं को समझनी चाहिए, पॉलिटिकल पार्टीज को समझनी चाहिए।
हम्म, समझनी चाहिए। हम्म, सतपाल जैन साहब, अब मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आ, अगर मैं इसी बात को, इसी कार्यक्रम को yakub memon के सवालों से शुरू करता और नीलोत्पल दास से पूछता तो आपकी प्रतिक्रिया तो कुछ दूसरी होती, लेकिन मंजीत सिंह जीके ने जो सवाल किया है वो एक तीसरे कॉर्नर से आते हैं और वाजिब उदाहरण दिया है। जब अब आप मुझे बताइए कि yakub memon की फांसी का विरोध करना और राजोआना की फांसी का विरोध करना, क्या दोनों ही देशद्रोह का मामला है या आपके हिसाब से, सुविधा के हिसाब से दोनों में फर्क किया जा सकता है?
देखिए, जहां तक देशद्रोह या देशद्रोह नहीं है, मैं समझता हूं कि विषय ये नहीं है।
हम्म हम्म
विषय ये है कि फांसी की सजा या उम्र कैद या किसी को बरी करना, किसी को सजा देना, कितनी सजा देना, ये काम सरकारों का नहीं होता, ये काम न्यायालय का होता है।
हम्म हम्म हम्म
और जो फांसी की सजा दी जाती है, जो लोग हिंदुस्तान के आपराधिक कानून को जानते हैं, क्रिमिनल लॉ को जानते हैं, उन्हें मालूम है कि ये rarest of the rare cases में फांसी की सजा दी जाती है।
हम्म सर, मैं कानून की परिभाषा अब नहीं पूछ रहा हूं। सतपाल जी, सीधा आइए ना, जो मंजीत सिंह जीके ने कहा है उस पर सीधा आइए ना।
इसलिए अगर कोई व्यक्ति, अगर एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अगर कोई फांसी किसी को दिए जाने पर सवाल खड़ा करता है, इसका मतलब है कि उस व्यक्ति का भारत की न्यायिक व्यवस्था में विश्वास नहीं है।
हाँ, मैं उस पर नहीं कह रहा हूं। देखिए, राजनीति तो हुई है ना, राजनीति हुई है। मैं आपसे पूछ रहा हूं कि मंजीत सिंह जीके की पार्टी अकाली दल जो आपकी सहयोगी है, वो कैसे एक आतंकवादी के फांसी का विरोध करते हुए आपकी सहयोगी बनी रहती है, लेकिन जैसे ही कोई फांसी के मामले में दूसरे विरोध करते हैं तो आप उसे देशद्रोह, आप भले आप ना करते हो व्यक्तिगत रूप से, पार्टी के कई नेता और पूरे विचारधारा से सहमति रहने वाला, मैं देख रहा हूं सोशल मीडिया में, वो लोग एक तरह से, जैसे उन्होंने बताया कि एक वक्त था कि इन्हों इनकी कम्युनिटी को भी उसी तरह से टारगेट किया, उसी सामूहिक चेतना ने ब्रिगेडियर तक के अधिकारियों को गद्दार के रूप में चिन्हित किया, तो वो समझ सकते हैं, मतलब हालांकि वो भुगता हुआ है, बहादुरी से इन्होंने सामना किया। मैं इसके बारे में आपकी राय जानना चाहता हूं।
देखिए, जो सिखों के साथ उन्नीस सौ चौरासी में हुआ श्रीमती इंदिरा गांधी की हत्या के बाद, और जिसको लेकर स्वर्गीय राजीव गांधी ने कहा था कि जब कोई बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती हिलती है, ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण था, ये बहुत ही काला कांड था हिंदुस्तान के इतिहास में, जिसके लिए कांग्रेस पार्टी को देश का इतिहास कभी माफ नहीं करेगा।
हम्म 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 मैंने ये नहीं पूछा आपसे, मैंने नहीं सतपाल जी सर, मैं मैंने आपसे ये पूछा कि राजोआना की फांसी का विरोध करना आपकी नजर में क्या है?
मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं उस पे, मैं उस पे आ रहा हूं, एक मिनट उस पे आ रहा हूं। देखिए, हमारा ये कहना है कि चाहे राजोआना की फांसी का विरोध हो, चाहे याकूब की फांसी का विरोध हो, जो भी न्यायालय ने किसी के बारे में निर्णय दिया है उसका विरोध
मैं राजनीतिक सवाल कर रहा हूं सर, कोर्ट ने तो अपने हिसाब से जितना करना था उससे ज्यादा किया है। मैं कोर्ट पे कोर्ट वाले मामले में बात ही नहीं करना चाहता, मैं राजनीतिक बात करना चाहता हूं।
हमने, भारतीय जनता पार्टी ने कभी भी, भाजपा ने कभी भी ये नहीं कहा कि अगर आप इनकी फांसी का विरोध करते तो आप देशद्रोही हैं।
हम्म हाँ।
हमारा इतना ही कहना है कि अदालत के निर्णय का विरोध करना, जबकि फांसी की सजा पूरी प्रक्रिया के बाद दी गई है, इसका मतलब यह है कि आप देश की न्यायिक
हाँ तो आप तो राजोआना की फांसी का विरोध करते हुए अकाली दल क्या अदालत के निर्णय का विरोध कर रही थी?
किसी को भी न्यायालय के निर्णय का विरोध करना उचित नहीं है, यह हमारा पक्ष है, चाहे वो ए व्यक्ति हो, चाहे बी हो, चाहे सी हो, कोई भी व्यक्ति, कोई भी पार्टी, कोई भी दल।
अकाली दल ने क्या किया था? नहीं नहीं, अकाली दल ने उचित कार्य किया था या नहीं किया था? देखिए, उन्होंने अपना पक्ष बहुत ईमानदारी से रखा है, जितना भी।
मैं साफ कह रहा हूं कि अदालत के निर्णय का जिसने सजा दी है, अगर हम उसका विरोध करते हैं तो हम भारतीय जनता पार्टी इसको उचित नहीं मानती है।
हम्म हाँ
हमारा मानना है कि जो अदालत ने निर्णय दिया उसका सम्मान होना चाहिए।
उचित नहीं मानते हैं ना। ये तो बहुत बहुत अच्छी प्रतिक्रिया है। तो क्या आप वैसे ही उचित नहीं मानते हैं? मतलब अगर इन्होंने किया सिर्फ उचित के स्तर पे, उचित अनुचित के स्तर पे ही जो इनके कार्य को आप देखते हैं ना, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, नैतिक या राजनीतिक वैचारिक दिक्कत नहीं है इनके कार्य से।
देखिए, राजनीति जहां तक सवाल, सवाल यह है कि अकाली दल एक अलग से राजनीतिक पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी अलग से राजनीतिक पार्टी है।
हाँ हाँ, वो आपकी सहयोगी है ना सर, आप लोग सहयोगी हैं केंद्र और दिल्ली।
हम दोनों अलग अलग इसलिए हैं क्योंकि कई विषयों पर, कई विषयों पर हमारे एक मत नहीं है, कई विषयों पर हमारा एक मत नहीं है।
नहीं, मैं कई विषयों पे बात नहीं कर रहा हूं, कई विषयों पे मैं बात नहीं कर रहा हूं। सतपाल जी, मुझे जवाब नहीं मिल रहा है।
इसलिए, इसलिए आप इसको अगर यहां तक खींचना जाओ कि आप अकाली दल के साथ अलायंस क्यों बनाकर रखे हुए हैं, ये उचित नहीं है।
नहीं, मैं खींचना नहीं चाहता हूं, मैं मैं खींचना नहीं चाहता हूं, मैं खींचना नहीं चाहता हूं, मैं ये समझना चाहता हूं कि जो लोग याकूब की फांसी का विरोध कर रहे थे और आखिर तक उसका इस्तेमाल कर रहे थे, तो अदालत का निर्णय तो आखिर में आया ना। एक निर्णय तो अट्ठाईस उनतीस तारीख को शाम में आ गया था और एक निर्णय तीस तारीख के सुबह में आया।
नहीं, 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 अदालत का निर्णय पहले आ गया था। अदालत का निर्णय वो अंतिम आया है, अदालत का निर्णय तो बहुत देर पहले आ गया था, फिर उन्होंने रिव्यू पिटीशन डाली, वो डिसमिस हुई, राष्ट्रपति जी को डाली, वो डिसमिस हुई।
हाँ हाँ, तो उसी तरह का अदालत का निर्णय, यही तो बात है ना सर, अंतर आप नहीं कर रहे हैं ना। मैं कह रहा हूं कि उसी तरह का निर्णय तो मंजीत सिंह की पार्टी ने भी किया था, जो ये कह रहे हैं कि मेजॉरिटी को, आप मेजॉरिटी पार्टी से आते हैं, माइनॉरिटी के साइकी को, उसके मनोभाव को समझना चाहिए।
मैं अंतर कर रहा हूं।
मेरे हिसाब से मंजीत शायद ये भी कह रहे हैं, अगर उनको मौका मिलता तो वो कहते हैं कि आप हमारी मानसिकता को समझो, हमारे डर को समझो कि किन परिस्थितियों में हम कुछ कर बैठते हैं। जैसे एक व्यक्ति को एयरपोर्ट से
इनसिक्योरिटी होती है।
देखिए सिख,
उतार के गोली मार दिया जाता है, एक ब्रिगेडियर को उतार के उसके साथ उसकी नेशनैलिटी या पेट्रियोटिज्म, देशभक्ति को चिन्हित किया जाता है कि आप हैं भी कि नहीं हैं। क्या याकूब के मामलों में आप लोगों ने यह नहीं किया?
देखिए जहां तक सिखों के साथ,
जी,
सिखों के साथ जो ज्यादती की गई उन्नीस सौ चौरासी में और उसके बाद, वो इतना निंदनीय है, जितनी निंदा की जाए उतनी कम है।
तो क्या ऐसी जाति नहीं, मैं निंदा की बात नहीं कर रहा हूं ना सर, मैं पूछ रहा हूं कि क्या अभी जो yakub memon के साथ हो रहा है और जो मंजीत जी ने कहा है उस माइनॉरिटी को लेके, उस बात से आप सहमत हैं कि या आप माइनॉरिटी में भी कई तरह के उसके
उनके मन में डर हो सकता है। जी नहीं, नहीं, मैं समझता हूं, मेरा, मेरा कहना यह है कि जो व्यक्ति दोषी है, जो उग्रवादी है, जो हत्या करता है, जिसको अदालत ने हत्या का दोषी माना है, चाहे वो कांग्रेस पार्टी का नेता हो, चाहे ए पार्टी का, बी का, सी का, एक धर्म का, दूसरे धर्म का, तीसरे धर्म का, एक प्रांत का, दूसरे प्रांत का, तीसरे प्रांत का हो, उसका कोई भी औचित्य दिया जाना उचित नहीं है।
हम्म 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 ठीक है, लेकिन अगर वो विरोध करता है तो आपके सहयोगी रह सकता है, मतलब इसका मतलब वो देशभक्त हैं ये लोग।
देखिए, मैंने कहा कि दोनों पार्टियों के कई विषयों पर मतभेद है, कई विषयों पर हम एक मत हैं, अलायंस में इसीलिए तो है ना।
नहीं, इस मामले में तो देशभक्त है ना। देखिए, कई लोग आहत हैं कि वो देशभक्त है कि नहीं है।
लेकिन हर अगर हर विषय पर मतभेद में अगर अकाली दल से हम समझौता तोड़ते हैं
अगर आप इन्हें दे देंगे सर्टिफिकेट तो इनके नाम पे कुछ लोग अपना भी सर्टिफिकेट पास करा लेंगे।
ए, एक बात और है कि सिखों को
तो इसका सबसे बड़ा लाभ कांग्रेस पार्टी को होता है।
हाँ,
हम नहीं चाहते कि कांग्रेस जो सबसे ज्यादा सांप्रदायिक है, कांग्रेस जो
सिखों को सिखों को किसी से सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है।
जरूरत नहीं, हाँ वो बात तो
जो हमारी
सबसे बड़ी हत्यारी है,
सही है।
हिस्ट्री है,
हाँ
हम उसको लाभ नहीं देना चाहते।
जो आज की हिस्ट्री है हमारी, कि आज भी बॉर्डर के ऊपर
हाँ, वैसे सब कम्युनिटी की हिस्ट्री है, पर लाजवाब हिस्ट्री है, उसमें कोई कोई दो राय नहीं है।
पर हम हम अपनी बात करते हैं, हम इसलिए कर रहे हैं।
पर जो हाँ, पर जो जैन साहब ने कहा
एक, एक जो आपने जो आपने बात उठाई ना, मिनॉरिटीज में एक इनसिक्योरिटी होती है, होती है, हम मानते हैं उसको।
होती है, ठीक है, हम आपकी आपकी ईमानदारी की मैं तारीफ करता हूं, लेकिन जो जैन साहब ने कहा कि कोई भी हो, ए हो, बी हो, सी हो, ठीक है, आप लोग सहयोगी हैं, अब टीवी पे उतनी मर्यादा रखनी चाहिए, मैं भी नहीं चाहता कि यहीं से लड़ाई हो जाए, आप दोस्त बने रहें।
नहीं नहीं, हम हम हमारा
लेकिन जो जैन साहब ने कहा कि कोई भी अदालत का फैसला का विरोध करे उसका औचित्य नहीं है, तो आप गलत काम तो कर रहे थे ना, भले देशद्रोह ना करो।
मैं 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 ये समझता हूं कि राजोआना को भी आप पूरा समझ लें, उसको माफी नहीं हुई, उनकी आज भी पेंडिंग पड़ी हुई है उनकी प्ली।
हम्म, आप गए थे ना, अब आप फांसी का समर्थन कर रहे हैं, जो मैं समझ लूं, नहीं कर रहे हैं।
कानून नहीं, हम तो नहीं कर रहे, हम तो उस फांसी की सिफारिश कभी भी नहीं करेंगे।
हम्म,
आज आपके चैनल पे बोल रहे हैं, कल भी नहीं करेंगे।
और आपको इस बात की चिंता नहीं है कि कम्युनिटी क्या कहेगी, मेजॉरिटी कम्युनिटी और सोशल मीडिया पे क्या, जो मर्जी कहती रहे, क्या बात,
उसका जो मर्जी कहती रहे, जो मर्जी कहती रहे, हमारे को पता है कि हमारे राइट्स का हनन हुआ है, हमें इंसाफ नहीं मिला, हमें क्लोजर नहीं मिला।
ठीक है। नीलोत्पल दा, अब मैं आपसे एक बात जानना चाहता हूं कि आमतौर पे लेफ्ट से ये उम्मीद की जाती है कि जब खासकर इस तरह का कुछ भी वेव बन जाए, और इसमें कोई दो राय नहीं कि बहुत सारे लोग बड़ी संख्या में, मतलब उसका हमारे पास कोई सैंपल नहीं हो सकता, उतनी संख्या में विरोध करने वाले भी हैं, लेकिन देख रहा था कि सोशल मीडिया पे और वो अच्छी अच्छी गालियां भी दे रहे थे हमें, और संस्कृति में जो गालियां हैं वो दे रहे थे, भारतीय संस्कृति की गालियां दे रहे थे, कोई भी गाली किसी ने मुझे विदेशी संस्कृति वाली नहीं दी थी, तो इतना मेरा सम्मान रखा था, इसके लिए मैं भी उनका आभारी हूँ। लेकिन जो पॉलिटिकल पार्टी है ऐसे वक्त में खड़ा नहीं होती है अदालत के फैसले के बाद, पहले वो बहाना लेती है कि हम अदालत के फैसले का सम्मान करते हैं। सम्मान करने का तो उसके अलावा तो कोई विकल्प नहीं बचा है, तो सबको करना हो तो मंजीत जी की पार्टी को भी करना है, लेकिन वो एक पॉलिटिकल लाइन तो लेते हैं ना कि हम आज भी विरोध करते हैं, कल भी करे थे या परसों भी करेंगे।
देखिए, जहां तक सीपीआईएम का सवाल है, मेरे ख्याल में आपका ये जो तर्क है ये बहुत हमारे प्रति इंसाफ नहीं है, इसलिए कि मैं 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 बोल रहा हूं, अफजल वाले में भी आप आधा कोट किए हैं, दूसरा बात भी बोला गया था, बोला गया था कि मैं मैं उसमें नहीं जाता हूं, लेकिन उसी समय से और उसके पहले से पूरे दुनिया भर में जो रुझान है और ये जो जूरिस्प्रूडेंस के बारे में, न्यायिक प्रक्रिया के बारे में जो सोच आई कि आप सजाए मौत से कोई फायदा नहीं है, ये एक बदले के भावना से प्रेरित है और ये नहीं रहना चाहिए।
नहीं है, क्योंकि अफजल गुरु वाले में मैंने एक कोट किया था। हाँ हाँ हाँ, क्या था, ठीक है, अभी याद नहीं तो कोई बात नहीं। हम्म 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 हम्म
हम बातचीत शुरू किए, आज हम आने के पहले ही पढ़ रहा था, जून 2013 में हम फॉर्मली मतलब हमारे सेंट्रल कमेटी मीटिंग में आ?
हम्म। पर अफजल गुरु की फांसी का आप लोगों ने एक तरह से समर्थन किया था ना? अफजल गुरु की फांसी का आप लोगों ने समर्थन किया था किया था।
नहीं, समर्थन नहीं किया था।
आपने कहा था कि जो मामला पहले हो जाना चाहिए था, ये मैं सीताराम जी का बहुत जगह से चेक करके लाया हूं कि ग्यारह
समर्थन हमने सम, हमने हमने समर्थन नहीं किया था। नहीं नहीं, हम समर्थन कभी नहीं किया, हमने नहीं नहीं समर्थन नहीं किया, समर्थन कतई नहीं किया।
ये समर्थन ही है,
और आप उसी समय का देख लीजिए ना, हमारा पार्टी का जो आ, मतलब जो आ, हमारी न्यूज़पेपर है, हमारा जो मुखपत्र है, उसमें आया।
ठीक है, हाँ वो उसमें ठीक है, लेकिन जो नेता पब्लिक मतलब पब्लिक तो नेता के सहारे सुनती है ना।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा ऐसा नहीं है। वही तो मैं बोल रहा रवीश जी, आप आपके सामने ये थोड़ी सी बात के लिए हमें कोई मुश्किल नहीं है मान लेना अगर वो क्या है, लेकिन हमने हमने उस चीज को देखा है।
हम्म मैं एक ईमानदार
और जहां तक ये yakub memon का सवाल है, हमने तो एकदम पहलकदमी की।
हम्म
हाँ, हम सैल्यूट करते हैं जो वकील गए हैं, बहुत सारे लोग।
क्यों नहीं आप लोग जो धरना प्रदर्शन करते हैं इस मामले में, आप लोग सड़कों पे क्यों नहीं निकलते हैं? अगर जनता वैसी हो जाए, अगर आपका कन्विक्शन है कि हम इसके खिलाफ हैं तो बोलिए फिर, उसमें क्या डरना है?
हमने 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 देखिए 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 हर एक हरे देखिए हर एक सवाल पे लड़ाई का अलग अलग कायदे कानून होता है, उसमें दरिए हम हम कोई इसमें आ, मतलब चोरी छुपे कुछ नहीं किया।
देखिए अकाली दल की तारीफ देखिए। हाँ ठीक है, हाँ हम्म
हम जितना ज्यादा जा सकते थे और ये जो लोगों को इकट्ठा करना, मर्सी पिटीशन जो प्रेसिडेंट के पास गए, जो लोगों को साथ संबंधित होके वो काम करना, ये ऑर्गेनाइज करने में हमारा, हम ये नहीं बोल रहे कि सिर्फ हमारा भूमिका था, लेकिन बहुत सारे लोग थे।
हम्म हम्म
और ये भी सही है कि एक एक जो मुझे बहुत लगता है कि एक किरण की रेखा दिखाई देता है इस परिस्थिति में भी, शायद हम मतलब yakub memon के उसका बचाव नहीं कर पाए, उसका फांसी हो चुका है, लेकिन ये जो सरकार की ओर से और और रूलिंग पार्टी की ओर से हमें तो अजीब सा लग रहा है।
हम्म
आज ही आया है गुजरात में नरोदा पाटिया केस में सेंटेंस को खारिज करके ये माया कोडनानी को उन्होंने वो जमानत दे दी। वहां पे काल रात में परसों मैं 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 नहीं नहीं मैं बोल रहा हूं, वो बोल रहा है कि हमने हमने नहीं किया।
नहीं वो उदाहरण ठीक है, वो हाँ।
कोर्ट में क्या हुआ? कोर्ट में जाके जब ये कुरियन जोसेफ इन्होंने उठाया कि ये अगर नहीं नहीं एक एक, एक मैं मैं राजनीति में आऊंगा, लेकिन वो राजनीति में आने के लिए भी ये थोड़ा सा छोटा सा रेफरेंस जरूरी है।
नहीं वो देखिए नीलोत्पल दा, वो चैप्टर अब क्लोज हो जाता है, है ना? हाँ
कुरियन जोसेफ जब ये पॉइंट आउट किया कि ये जो साजिश का केस आप दे रहे हैं तो इसमें तो प्रावधान ही नहीं है सजाए मौत देने का।
नहीं मेरा मेरा सवाल आपसे है एक बार और कि क्या आप लोग सचमुच, मैं ईमानदार सवाल जाता हूं कि ऐसे वक्त पे डरते हैं कि अभी पब्लिक ओपिनियन है, एक दो छोटा मोटा बयान देके कट लो,
हाँ नहीं, एकदम नहीं, एकदम नहीं, एकदम नहीं। और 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 हम एकदम डरते नहीं है, हम एकदम खुलकर स्टैंड लिए हैं, आज भी स्टैंड लिए हैं, काल भी, और हम हम मूव करेंगे सजाए मौत को खत्म करने के लिए, उसके लिए हम जनमत तैयार करेंगे।
अपूर्वानंद जी करेंगे, इस पे बात करेंगे। अपूर्वानंद जी, एक बात है कि सारे राजनीतिक दलों को इस मामले में डरपोक नहीं कहना चाहिए। जैसे अकाली दल ने अपना स्टैंड लिया, मतलब जो भी कन्विक्शन है उस पर खूब बहस हो सकती है कि गलत है इनका स्टैंड या सही है। उसी तरह से दक्षिण की जो तमिलनाडु की दोनों पार्टियां हैं, क्या हमारे उत्तर भारत ये जो सामूहिक चेतना है, ये दिल्ली, पंजाब, पंजाब भी छोड़िए, दिल्ली, बिहार, यूपी, मुंबई, राजस्थान और गुजरात और मध्य प्रदेश से बनने वाली चेतना है। इन यहाँ जो केंद्रित पार्टियां हैं वो इस तरह से घबरा जाती हैं, बोलती नहीं हैं। आपको लगता है कि हमारा पॉलिटिकल रिस्पॉन्स जैसा होना चाहिए था वैसा था इस मामले में?
बिल्कुल नहीं। और ये इसलिए कि
लेफ्ट से लेकर राइट तक का, बीजेपी तो खैर सपोर्ट में ही थी फांसी की। हाँ
हाँ, एक स्तर पर वह निराशाजनक था, सक्रिय नहीं था, और यह काम छोड़ दिया गया था जिसे सिविल सोसाइटी कहा जाता है उसके जिम्मे कि वह इस प्रतिरोध के स्वर को सामने रखे जो कि जन दबाव या जिसे आप सामूहिक चेतना कह रहे हैं, उस सामूहिक चेतना को चुनौती देगी।
हम्म। हम्म।
आ, हमारे मित्र ने जो कहा और तमिलनाडु का जो उदाहरण दिया गया, उससे एक बात बहुत स्पष्ट है कि वहाँ की सामूहिक चेतना क्या है। वहाँ की सामूहिक चेतना या तो सिख सामूहिक चेतना है या तमिल सामूहिक चेतना है।
हम्म। हम्म।
इसका अर्थ यह हुआ कि हमने पूरे देश को बांट दिया है सामूहिक चेतनाओं में।
हम्म।
उत्तर भारत, और इसका अर्थ क्या है? इसका एक दूसरा अर्थ यह है कि मुसलमानों के लिए कोई एक ऐसी जगह नहीं है जहां वो सामूहिक चेतना होंगे।
हम्म।
यानी तमिलों के लिए तो तमिलनाडु की विधानसभा होगी, सिख के लिए पंजाब की विधानसभा होगी, लेकिन मुसलमानों के लिए कोई विधानसभा नहीं होगी। इसका निहितार्थ यही है, यही बात पता चलती है।
फिर कोई कहेगा कि हिंदुओं के लिए फिर क्या है?
हिंदू हिंदू तो बहुमत में है, पूरे उत्तर भारत में बहुमत में है, इसलिए हिंदुओं के लिए सारी ही विधानसभाएं हैं। ये बात बहुत स्पष्ट है। और इसका अर्थ यह है कि इस सामूहिक चेतना का को चुनौती देना या इस सामूहिक चेतना को यह बतलाना कि उसे अंतरावलोकन करना है, यह काम सिविल सोसाइटी के कुछ लोगों के जिम्मे छोड़ दिया जाएगा, जो अगर रात को, जैसा आपने कहा, कोली के लिए जाएं तो उन्हें कहा जाएगा कि एक बलात्कारी के लिए जा रहे हैं, अगर मेमन के लिए जाए तो उन्हें कहा जाएगा कि एक आतंकवादी के लिए जा रहे हैं, और उनके खिलाफ इतना घृणा प्रचार किया जाएगा।
हम्म। हम्म।
जैसे आज शासक दल की तरफ से यह बयान आया कि जो लोग इस फांसी की सजा का विरोध कर रहे हैं वो दिमागी रूप से कमजोर लोग हैं, मेंटली चैलेंज्ड लोग हैं। तो justice Bedi mentally challenged, B Raman जो कि इस प्रधानमंत्री के समर्थक थे mentally challenged, Sheela Bhatt mentally challenged, Indian Express mentally challenged.
हम्म।
मैं सिर्फ यह कह रहा हूं कि राजनीतिक
एक हिंदू अखबार ने भी जॉर्ज ऑरवेल का 1931 का बर्मा की जेल का वृतांत छापा है। हाँ, पढ़ना चाहिए आप लोगों को गूगल से निकाल के।
जी हाँ बिल्कुल, हाँ, तो अगर अल्बेयर कामू ये कहते हैं अल्बेर कामू कैपिटल पनिशमेंट के खिलाफ थे, फांसी की सज़ा के खिलाफ थे, और उनका यह कहना था कि भाई हम इतना तो जान सकते हैं कि कोई बड़ा अपराधी है तो उसे कितनी कड़ी सज़ा दी जाए, जेल में रहने की, कितने दिन रहने की, लेकिन हम यह दावा नहीं कर सकते कि हम इतना जानते हैं कि हम उसे उसके भविष्य से वंचित कर दें, हम उसे सुधार का कोई मौका ना दें।
हाँ। हम्म।
यह बात इस देश में सिर्फ गांधी ही कह सकते थे।
पर वो जो परिजन है वो पूछेंगे कि कामू साहब ने फिर हम लोगों के लिए क्या कहा।
गांधी ही खड़ परिजन हो तो परिजन तो हर जगह के हैं ना।
हम्म।
आपने पूछा कि साहस है कि नहीं, मैंने कहा कि गांधी एक राजनेता ही थे, गांधी कोई संत नहीं थे, लेकिन गांधी राजनेता होने के साथ साथ साहसी व्यक्ति थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए दिल्ली में जब सिख और हिंदू लुट कर, पिट कर, बलात्कार के शिकार होकर, हत्याओं के शिकार होकर पहुंचे, तो गांधी ने खड़ा होकर कहा कि आप मुसलमानों से बदला नहीं ले सकते। यह तो कहा उन्होंने, यहां उपवास किया, राजनेता ही थे और कुछ नहीं थे।
हम्म। हम्म।
हम पूरी तरह से कंफ्यूज कर जाते हैं। इसलिए गांधी की तरह साहस हम क्यों नहीं कर पाते हैं, यह प्रश्न हमें करना चाहिए। हम बहुमत के सामने खड़ा क्यों नहीं हो पाते हैं?
ठीक है। मंजीत सिंह, चूंकि आप शो में पूरे नहीं रह पाएंगे, लेकिन ये सवाल आपसे भी है कि जब ये एक तरह से चल रहा था तो आपकी पार्टी जो पहले फांसी की सज़ा का विरोध कर रही थी वो भी एक स्टैंड ले लेते। जिस तरह से कांग्रेस चुप रही उस तरह से आप भी चुप रहे कि चलो हमारा वाला मामला हो गया, निपट गया, इनको जाने दो। आप जिस माइनॉरिटी फीलिंग की बात कर रहे हैं, आप एक सहोदर माइनॉरिटी के दूसरे दर्द को समझते हुए भी आप साथ दे सकते थे। हालांकि मैं नहीं मानता कि आ, कि सारे लोग एक तरह से हाँ आप लोग भी चुप रहे सुविधा के हिसाब से।
उसकी वजह ये ऐसा है, मैं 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 जो हमारे साथ नहीं, हमारे हमारी हमारी एक बात समझे कि जो हमारे साथ हुआ था ना, वो हम माइनॉरिटी का दर्द समझते हैं।
हम्म। हम्म।
आज मुसलमानों के अंदर आप सारे मुसलमानों को एक ही ब्रश से पेंट करेंगे, उनमें वो लोग भी हैं जो हिंदुस्तान के लिए लड़ने मरने के लिए तैयार हैं।
हम्म। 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 हम्म।
आप जब एक ब्रश, हमारा भी यही प्रॉब्लम थी कि जब हमारे पे वक्त आया, मेरे पे नेशनल सिक्योरिटी एक्ट लगा, किसी और की बात छोड़ दे, मेरी उम्र बाईस तेईस साल की थी, मैं नहीं
हम्म। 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 पर मेरे सवाल का जवाब दीजिए ना, क्या आप लोग भी मौका देख के चुप हो गए? अगर आप बोलते तो ये बहस की दिशा बदल सकती थी।
क्यों हम
मैं राजनीतिक दायरे में बात कर रहा हूं, क्योंकि देखिए अदालत ने जितना करना था उतना किया है।
जी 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 जी।
अगर आप बोलते, प्रकाश सिंह बादल बोलते कि फांसी की सजा पर इस तरह की क्या बहस हो रही है, हमने इसका विरोध किया और इसका विरोध करना चाहिए, तो एक चूंकि आपके पास आपने पहले विरोध किया था, उसमें बीजेपी ने बहुत ज्यादा आपत्ति अनापत्ति टाइप की एक तरह से लोकतांत्रिक विरोध जताया था, आप उसका लाभ उठा के इस बहस की दिशा को बदल सकते थे।
ऐसा ऐसा है ऐसा है ऐसा है कि हमारी पार्टी ने इसके ऊपर आज तक कोई बात अपनी राय नहीं रखी।
नहीं। हम्म।
जो मैं भी आपके साथ बात कर, मैं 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 नहीं, हम राजवाना के हक के लिए लड़े हैं, उसका कारण है, उसका कारण है हम समझते हैं राजवाने के जैसे लोग जो हैं वो इस परिस्थिति में क्यों आए।
अब गए थे राजोआना की फांसी का विरोध करने। हम्म। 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 तो परिस्थिति के हिसाब से तो फिर तो फिर वो Yakub memon को भी छूट मिल जाएगी, फिर किसी और को भी मिल जाएगी ना।
यस यस, मैं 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 समझता हूं।
तब मैं वही कह रहा हूं मंजीत सिंह जी, घुमाइए मत, आपने शुरुआत बड़ी अच्छी की, अब घुमाइए मत, आप मुझे बताइए कि आप क्यों चुप रहे?
हम्म, हम्म। जी जी जी। हमारे
आपके दिल्ली में मंत्री हैं, वो फ़ूड टेस्टिंग डिपार्टमेंट में इतना बयान देती हैं, वो बोल सकती थी कि नहीं सवाल उठाना कुछ भी गलत नहीं है, सवाल हमने भी उठाए हैं।
ऐसा है कि आज आपने हमसे सवाल किया तो इस टीवी के ऊपर अकाली दल का मैं स्पोक्स पर्सन होने से क्रेडिट से बात कर रहा हूँ।
हाँ हाँ, ये मैं मान सकता हूं कि कोई नहीं गया होगा आपसे पूछने, लेकिन आप बयान दे सकते थे।
ये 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 लेकिन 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 ले, मैं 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 ये समझता हूँ मैं ये समझता हूँ कि हम अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं पिछले 30-35 सालों से और इस दर्द को हम समझते हैं।
नीलोत्पल जी के पार्टी से कोई नहीं गया होगा पूछने, लेकिन उन्होंने बयान दिया।
आज आपने अगर सवाल किया है तो हम उस, उनका दर्द समझ सकते हैं कि उनकी कम्युनिटी में आज क्या हो।
हाँ हम्म
मुझे नहीं पता मेनन साहब क्या थे क्या नहीं थे, कानूनी प्रक्रिया में गए, उनको फांसी हुई, लेकिन मैं समझता हूं कि फांसी से कुछ नहीं होने वाला, कुछ नहीं होने वाला।
हम्म कुछ नहीं होने वाला है।
ये अगर मानसिकता नहीं बदली जाएगी मेजॉरिटी कम्युनिटी की मिनॉरिटी कम्युनिटी की तरफ, तो
हम्म सतपाल जैन जी, इस पे आप कुछ कहेंगे? देखिए मंजीत सिंह जी कह रहे हैं कि फांसी से कुछ बदलने वाला नहीं है जब तक मेजॉरिटी कम्युनिटी की मानसिकता नहीं बदली जाएगी माइनॉरिटी कम्युनिटीज की तरफ,
मिनॉरिटी के अंदर से इनसिक्योरिटी दूर नहीं की जाएगी।
दूर नहीं जाएगा। और अब अच्छा है कि हमें पता चला और भी माइनॉरिटी हैं, आपके अलावा भी और दो तीन लोग हैं। हाँ सतपाल जी।
देखिए, मैं समझता हूं कि इन दोनों विषयों को अलग अलग विचार किया जाना चाहिए, इन दोनों का आपस में कोई मेल नहीं है।
हाँ अच्छा,
अल्पमत के मन में या कहीं पर बहुमत के मन में अगर कोई असुरक्षा की भावना है, सेंस ऑफ एलिनेशन है, किसी किस्म का है, तो वो चाहे किसी प्रांत में हो, देश में हो, सिस्टम को जो जो टोटल प्रणाली है उसको उसकी तरफ ध्यान देकर सबका विश्वास होना चाहिए, चाहे कोई बहुमत में है चाहे अल्पमत में है।
हम्म हम्म
लेकिन किसी दोषी को, किसी हत्यारे को, जिसको देश के न्यायालय ने हत्यारा माना है, दोषी माना है, उसको अगर हम धर्म के साथ या प्रांत के साथ या भाषा के साथ जोड़कर देखेंगे तो मैं समझता हूं,
आपको लगता है कि मंजीत सिंह जी राजोआना को धर्म के साथ जोड़ रहे हैं?
ये मुझे नहीं पता, ये मंजीत सिंह जी को पता होगा।
ये आपको पता नहीं, इनका वाला आपको सुनाई नहीं देता है।
हमारा स्टैंड बिल्कुल, हमारा हमारा स्टैंड बिल्कुल स्पष्ट है, मेरा स्टैंड बिल्कुल स्पष्ट है।
अगर मैं मंजीत सिंह जी के जगह वकील माजिद मेमन को बिठा देता तो आपको सब सुनाई देता कि आपको क्या बोल रहे हैं क्या।
जो दोषी है, जो दोषी है, जो हत्यारा है, वो किसी धर्म का नहीं है।
देखिए देखिए
आपको याद होगा कि इंदिरा गांधी के बाद, हत्या के बाद जब ये कहा गया था कि सिख हत्यारे, सिख हत्यारे, तब भी हमने विरोध किया था।
नहीं नहीं रवीश, आ, आ, आप
अगर कोई हत्यारा मुसलमान है, हिंदू है, सिख है, ईसाई है, उसका धर्म से कोई ताल्लुक नहीं है, ना ही धर्म के साथ उसको जोड़ना चाहिए।
आप ना बचने का बहुत प्रयास कर रहे हैं। जब मैं कह रहा हूं कि मंजीत सिंह ने जिसका बचाव किया वो हत्यारा था या नहीं, क्या वो धर्म से जोड़ रहे हैं, तो आप जवाब ही नहीं दे रहे। मैं, जी।
नहीं, जस्टिस सदाशिवन जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में पहले कन्फर्म किया कि yakub memon का सजाए मौत होगी, ग्राहम स्टेन्स के केस में जब वो राय लिख, लिख रहे थे, वो लिखा कि हालांकि ये सच है कि ग्राहम स्टेन्स और दो छोटे बच्चे सो रहे थे, उस समय ला, ला, आके वो हमला किया और उसके परिणाम स्वरूप वो लोग मर गए, लेकिन उसके अंदर मारने का कोई इच्छा नहीं था, सिर्फ सबक सिखाने का इच्छा था, और इसी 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 के आधार पे उनको सजाए मौत नहीं सुनाया गया।
हम्म हम्म अच्छा, उसमें परिस्थितियों का ध्यान रखा गया। जी हम एक छोटा सा,
तो आप आप आज सतपाल जी ये ये थोड़ा बताइए कि मतलब ये
ठीक है,
नहीं, मैं बताना चाहता हूं,
हमारी न्यायिक प्रणाली, हमारे न्यायिक प्रणाली जब ऐसे टिप्पणी
मैं सतपाल जी हम ब्रेक ले लेंगे, आएंगे तो फिर लेंगे।
मैं
करते हैं तो
ठीक है,
मैं बोलना चाहता हूं,
क्या आम नागरिक का
एक ब्रेक।
आपने जो प्रश्न।
उठाया, मैं उसका
ब्रेक लेंगे सतपाल जी
अधिकार नहीं है उसके ऊपर
उत्तर देना चाह रहा हूं।
आएंगे तो फिर आपको बात करने सतपाल जी जरा सा रुक जाइए, एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक ले लेते हैं।
प्रतिक्रिया देना। तो आप।